दूसरे तरफ गुजरात के सियम भुपेंदर पटेल ने मीडिया से बाचीत करते हुए कहा कि हम एक बड़ी आपदा से लड़ने में सक्षम हुए NDRF, SDRF और अन्य एजंसियों ने चक्रवाद के होने वाली किसी भी शती से बचाओ के लिए कचेन प्रयास किया प्रधार मंत्री मोदी और ग्रे मंत्री अमिर्शा के मार्ग दर्शन में ये संबह हुआ है और मैं राजी की जनता का भी उनके सहयोग के लिए आभारी हूँ NDRF और SDRF के लिए कठेन काम ये भूपेंद्र पटेल ने कहा उन्होंने साब तो पर कहा कि प्रधार मंत्री और ग्रे मंत्री अमिर्शा के मार्ग दर्शन में हमने बहतरी से काम किया लेकिन अब देखे सरकार के सामने गुज्रा सरकार के सामने चैलेंज है सबसे बड़ा कि वापसे री इस्टाब्लिश्मेंट की तरफ वो कितनी जल्दी पुनर स्थापन की तरफ आगे बढ़ पाते हैं लोग जिनको विस्थापित किया गया था अलग अलग जगहों पर शाल्टर होंस में उनको कैसे वापस से घर मोहया करा पाते हैं तास्क बहुत बड़ा है लेकिन इस तास के साथ केंदर सरकार और तमाम देश के लोग भी गुजरात के साथ खड़े हैं तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं ये सीधा तस्वीरे हैं विपर जोई के बाद गुजरात के हालात कैसे हो गएं देखे पानी ही पानी हर जगा भरा हुआ है कई जगहों पर जन जीवन पूर 581 पेड़ उखड़ गए हैं जबकि 46,000 ऐसे गाउं जहां पर सीधित और पर पानी दाखिल हुआ है पानी दाखिल होने के बाद गाउं पर जन जीवन पर प्रभाव भी जरूर पड़ा है और सबसे बड़ी बाद चक्रवाद से 46,000 गाउं जब प्रभावित हुए उस दोरान लोग शेल्टर होम्स में थे यानि कि जन हानी एक भी नहीं हुई है और इसी के साथ विपर जोई उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ गया है विपर जोई को लेकर देश के लिए अगली खबर क्या हो सकती है वो भी आपको समझदी शाहिए अगली खबर राजस्थान से सामने आ रही है क्योंकि गुजरात में तो आप दाटल गई बारी राजस् अग्स के पांदलों में आयमडी का रेड अलर्ट है जोद्पूर पाली जैसल मेर के लिए अलर्ट के लिए अप्रभाविश जिलों में तेज हवाओं के साथ बारस शुरू बारस शुरू होते ही प्रशाशन अलर्ट मोड पर आ गया है पांच उज़लों में दिख रा है व यह तस्वीरे पांजिलों जिनमें जोदपूर है पाली है जैसल मेर बाड मेर उदैपूर उदैपूर को जीलों का शेर कार जाता है जैसल मेर बाड मेर और पाली ऐसे शेत्र हैं जो की काफी सूखे हैं तो यहां पर बारिश बहुत जादा हो रही है